आपके चेहरे पे कितने भी काले दाग हों, मुहासे हों, कील मुहासे हो जाते हैं, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम हो जाती है, काले दाग धब्बे हो जाते हैं, स्किन बूढ़ी लटक जाती है, स्किन बिल्कुल भी आपकी ग्लो नहीं कर रही है, पैचेस पड़ रहे हैं, ये सारी समस्याओं को दूर कर देगा ये फेस पैक। आप इसको लगाएं और एक ही बार में रिजल्ट देखें, इतना आपका चेहरा चमकदार हो जाएगा ना कि आपको किसी भी फेशियल करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप इसको रात को करें और सुबह अपना चेहरा देखें कि किस तरह से आपका चेहरा जो है वो गुलाब की पंखुड़ियों की तरह जो है वो चमक जाएगा। हेलो दोस्तों, तो मेरा नाम है मोनिका और Himachali Monika vlog करके ये मेरा चैनल है। तो मोनिका ब्लॉग में आपका तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, मैं आपके साथ ब्लॉगिंग, अपनी डेली रूटीन की लाइफस्टाइल और बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। और घरेलू नुस्खे में मैं स्किन केयर का बताती हूँ आपको, हेल्थ केयर का मतलब एक्सरसाइज वगैरह भी आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो आज की वीडियो जो मैं लेके आई हूँ ना, घरेलू नुस्खे जो सोल्यूशन मैं बताती हूँ, जो मैं होम रेमेडी आपके साथ शेयर करती हूँ ना, ये वाली जो वीडियो है ना बहुत यूज़फुल होने वाली है। ये फेशियल आप करेंगे ना फेस पे तो आप खुद हैरान हो जाएंगे, आपकी स्किन पे इतना ग्लो आएगा, इतना चमकदार आपका चेहरा हो जाएगा ना। जिनके भी चेहरे पे झाइयाँ, झुर्रियाँ, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है, चेहरे पे पैचेस पड़ते हैं, टैनिंग बहुत ज़्यादा है या फिर कील मुहासे ज़्यादा हो जाते हैं, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, तो ये सारी समस्याओं को ये दूर कर देगा। तो चलिए शुरू करती हूँ। उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है, जो भी आप पहली बार अगर मेरी वीडियो पे आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। चलिए शुरू कर। तो आज हमारा जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है दही। ये दही, तो दही में ना विटामिन सी होता है जो कि हमारी स्किन को टाइट करता है। तो आज हम दही से फेशियल करेंगे। फेशियल मैं आपको तीन स्टेप बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप देखना तभी आपको पता चलेगा। एक भी स्टेप अगर छूट गया ना, बाय स्टेप वीडियो को देखा करें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो ये मैं आपको तीन स्टेप बताऊंगी दही से। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको क्लींजिंग करना बताऊंगी, उसके बाद स्क्रबिंग होगा, उसके बाद जो है वो मसाज करनी है और फेस पैक लगाना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है वो दही को हम ले लेंगे, इसकी हम क्लींजिंग करेंगे। फेस को अच्छे से साफ कर लेना है और इसकी जो है हमने मसाज करनी है। तो दही जो है ना, अगर घर का हो तब तो भाई बहुत ही बढ़िया, मार्केट का हो या कोई भी दही हो, दही होना चाहिए बस, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस दही जो है वो घना घना सा होना चाहिए। मतलब अगर पतले वाला दही है तो आप उसको जो है वो, बिंदी हटा लेती हूँ इसको, मैं भूल जाती हूँ बार बार। तो जो ये दही है ना, अगर पतले वाला है तो आप इसको छान सकते हैं, पानी पानी जो है वो निकल जाएगा और जो गाढ़ा गाढ़ा दही है वो आपके पास रह जाएगा। ये थोड़ा पास हो जाती हूँ। तो बस अब हम करेंगे मसाज। मसाज जो करनी है ना, ज़्यादा मतलब भारी भारी हाथों से नहीं करनी है, मतलब जोर लगा के नहीं करनी है, ना ही ज़्यादा हल्के हाथों से करनी है। मतलब इतना भी हल्का नहीं करना है, इतना भी भारी नहीं करना है। जितना प्रेशर आप चेहरे पे झेल सकते हैं उस हिसाब से हमें जो है वो मसाज करनी है। तो चेहरे की मसाज मतलब क्लींजिंग करनी है। तो ये जो क्लींजिंग है ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है फेस की करना। पहले तो फेस वॉश करना है, उसके बाद जो है वो हमें क्लींजिंग करनी है। तो वो यहाँ लगाएंगे हम क्लींजिंग के लिए एक से दो मिनट।
इस तरह से हम मसाज करेंगे। ये देखिए आप, एक तो ना ये हमारा डॉग जब भी वीडियो कुछ बनाने लगती हूँ ना ये लग पड़ता है, ऐसे चुप बैठा रहता है पूरा दिन। तो यहाँ पे ये देखिए मेरी क्लींजिंग हो गई है और अब हम जो है वो इसको साफ कर लेंगे इस तरह से। तो अच्छी तरह से हमने इसको अब साफ रुमाल, कॉटन का कपड़ा, कॉटन से आप इसको साफ कर लेंगे क्योंकि क्लींजिंग हुई है। ये जो फेस पैक मैं आपको बता रही हूँ ना, ये आपके चेहरे की सारी गंदगी को ये दूर कर देगा। जो क्लींजिंग मैंने आपको बताया दही से, ये सारी क्लींजिंग से जो है वो चेहरे का सारा मैल गंदगी को ये दूर कर देगा। तो इस तरह से भाई अब हमारी क्लींजिंग हो चुकी है। अब हम करेंगे स्क्रब। तो स्क्रब के लिए सबसे पहले तो आ गया हमारा ये दही। अब दही में जो है हम डालेंगे, तो यहाँ पे ये देखिए ये होगी मेरी चीनी किचन की है, इसको हल्के हल्के से पीस लेना है बेलन से। ये देखिए अब करेंगे हम स्क्रब इस तरह से। स्क्रबिंग से सारी मैल गंदगी निकल जाएगी। ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है, अंदर ना मैल चला जाता है, गंदगी चली जाती है, टैनिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है। जिनके भी चेहरे पे झाइयाँ झुर्रियाँ होती हैं तो ये शुगर का जो स्क्रब होता है ना, ये सारी समस्याओं को ये दूर कर देगा। तो इस तरीके से हमने जो है वो स्क्रबिंग करनी है। आप ना इस चीनी को पीस भी सकते हैं बेलन से, या फिर थोड़ी ज़्यादा मोटी ना हो शुगर में, पतले वाली शुगर होनी चाहिए। तो इस तरीके से आप स्क्रबिंग करेंगे फिर से एक दो मिनट। और अब इसको ऐसे ही रहने देंगे। अब चलेंगे फेस पैक बनाएंगे। तो सबसे पहले जो है ये देखो मेरे हाथ भी गंदे हो जाते हैं, अब मुझे धोने पड़ेंगे, ये ये साफ़ कर लेती हूँ इनको। तो अब जो है वो दही लेंगे हम, दही के लेंगे हम दो चम्मच ले लिए हैं। अब डालेंगे इसमें हम मुल्तानी मिट्टी। तो जो मुल्तानी मिट्टी तो भाई हमारे पूर्वजों की देन है। तो यहाँ पे ये देखिए एक भर के चम्मच डाल देना है बस। ये एक हुआ नहीं था पूरा, थोड़ा सा बच गया था और डाल देती हूँ। अब डालेंगे हम इसमें बेसन। तो जो मुल्तानी मिट्टी है ना वो चेहरे के दाग धब्बों को दूर करती है और ये स्किन को टाइट बनाती है, चमकदार बनाती है। और ये बेसन डाल दिया अब हमने यहाँ पे, ये मैंने बेसन का ले लिया है एक चम्मच यहाँ पे। अब इनको अच्छे से जो है वो मिक्स कर लेना है। तो बेसन से जिनके भी चेहरे पे झाइयाँ हैं, काले दाग धब्बे हैं, बेसन उसको साफ़ करता है, चेहरे को चमकदार बनाता है, काले दाग धब्बों को दूर करता है। अब इसमें हम डालेंगे, ये देखो कितना थिक बना है। अब इसमें डालेंगे हम आधा टमाटर का जूस।
तो जो टमाटर है ना, ये चेहरे को चमकदार बनाता है और ग्लोइंग बनाता है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी हल्दी, एक चुटकी भर हल्दी डालेंगे। हल्दी जो है वो एंटीबैक्टीरियल का काम करती है, चेहरे पे कोई भी इन्फेक्शन हो, स्किन पे इन्फेक्शन होगी हो तो उसको ये दूर करती है। तो अब इनको मिक्स कर लेंगे और अब डालेंगे हम ये एलोवेरा जेल। ये एलोवेरा जेल नहीं है आपके पास ये वाला तो आप फ्रेश एलोवेरा भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो भी नहीं है तो आप शहद डाल सकते हैं, शहद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। पहले तो अब इनको हम अच्छे से जो है वो मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर अप्लाई करेंगे अपने फेस पे। और इसके बाद भी हमें क्या लगाना है फेस पे वो भी मैं आपको बताऊंगी। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना। वीडियो अच्छी लगी तो भाई लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा मायने रखता है, मुझे और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है, तभी तो मैं आपके लिए इतनी अच्छी वीडियो लाती हूँ, घरेलू नुस्खे लाती हूँ। तो ये जो मैं पैक बना रही हूँ ना, देखिए कितना थिक ये बना है, गिर भी नहीं रहा है नीचे। इस तरीके से इसको बनाना है। अब इतनी ज़्यादा ये सामान जो है हमने इंग्रेडिएंट जो मिक्स किए हैं तो भाई चेहरे पे निखार क्यों नहीं आएगा। जब भी कभी आपको शादी पार्टी में जाना हो ना तो आप लगा सकते हैं, हफ्ते में इसको एक बार लगा सकते हैं, दो बार भी लगाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, चेहरा उतना ही निखरेगा। तो ये देखिए, तो ये हो गया है अब हमारा मिक्स। अब हम इसको जो है वो अप्लाई करते हैं। तो देखिए इतना थिक ये रखना है। अब हम इसको अप्लाई करेंगे इस तरीके से। बहुत मुल्तानी मिट्टी तो वही जो गर्मियां हैं ना, गर्मियों के लिए तो ये वरदान का काम करता है, चेहरे को इतना निखार देता है ना। आप सिंपल मुल्तानी मिट्टी भी लगाएंगे ना तब भी आपके चेहरे पे ये बहुत ज़्यादा असर करेगा। तो इस तरह से इसको लगाना है ये। और मुल्तानी मिट्टी गर्मियों में ठंडक प्रदान करती है, ये तो हमारे बड़े पूर्वजों की देन है। पहले तो मोटी मोटी चक्कियों में ये आती थी, पीस के भी आप इसको रख सकते हैं। मैंने तो डब्बी भर के रखी हुई है, हर्बल की मैं लेती हूँ, आप कोई भी मुल्तानी मिट्टी ले सकते हैं। इसमें बेसन है, मुल्तानी मिट्टी, दही, एलोवेरा जेल है, टमाटर है, हल्दी है। तो इतना कुछ हम जो है वो इंग्रेडिएंट मिला के लगा रहे हैं तो चेहरे पे असर क्यों नहीं होगा। और इस पैक को लगा के ना आप खुद हैरान हो जाएंगे, मतलब फेशियल आप खुद सोचेंगे कि मैंने इतना महंगा फेशियल करवाया है, इतना मेरे ऊपर असर हुआ है, मतलब फेशियल से भी कहीं ज़्यादा, जो महंगे महंगे फेशियल करवाते हैं ना उनसे भी कहीं ज़्यादा इसका असर होगा। तो आप तो भाई सोचेंगे कि कब से मैंने फेस पे कुछ किया ही नहीं है, बस यही लगाया है, कितने दिनों के बाद। ये देखिए आप इस तरह से। अब क्या करना है, इसकी करनी है मिसाज। तो मिसाज जो है वो करनी है कम से कम पाँच से सात मिनट इस तरीके से। तो ये फेस पैक पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम को, झाइयाँ झुर्रियाँ, कील मुहासे, टैनिंग हो गई है, पैचेस पड़ गए हैं, सबको ये दूर कर देगा। आपके स्किन में इतना निखार लाएगा, फेस इतना ग्लोइंग करेगा।
ये देखिए आप, इस तरीके से मसाज करनी है इसकी। और मसाज करने के बाद इसको रखना है आपने कम से कम 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद आपने फेस को धोना है, उसके बाद क्या लगाना है वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। तो ये देखिए आप मेरे फेस पे मैंने किस तरह से अप्लाई किया है और किस तरह से इसकी मसाज कर रही हूँ। ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, इस तरीके से। आंखों के नीचे काले घेरे छा जाते हैं, आंखों के नीचे काले इतने गड्ढे से बन जाते हैं, ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है, या आपके चेहरे पे काले दाग धब्बे हैं, पिगमेंटेशन है, चेहरे पे ग्लो नहीं है, स्किन बिल्कुल ढीली सी पड़ गई है, तो ये सारी समस्या को ये दूर कर देगा। स्किन को टाइट बनाएगा, ब्राइट बनाएगा और चमकदार बनाएगा, ग्लोइंग बनाएगा। तो इस तरह से मसाज करनी है ये। अब चलो इसको सूखने देते हैं। ये मैं वीडियो ना जल्दी जल्दी बना रही हूँ, आपको 10 कर मिनट जो है वो चेहरे की मसाज जो है वो करनी ही करनी है। चलिए अब इसको सूखने देते हैं 10 कर मिनट, उसके बाद इसको वॉश करेंगे। मैं आ गई हूँ अपना फेस धोके और आप मेरे चेहरे पे निखार देख सकते हैं कितना निखार आया है। और ये फेस, ये जो फेस पैक है ना, ये जादुई फेस पैक है। अगर आप इसको रात को लगाएंगे ना तो आपके चेहरे पे इतना ग्लो आएगा ना, सुबह आप देखेंगे आपकी स्किन इतनी ग्लो, इतनी चमकदार बन जाएगी, इतना ग्लो करेगा ना आपका फेस कि आप सोचेंगे कि मैंने कौन सा इतना महंगा फेशियल करवा लिया है जो मेरा चेहरा इतना ग्लो कर रहा है। जो भी आपकी स्किन की प्रॉब्लम होगी, जो पैचेस वगैरह पड़ते हैं ना, धूप से पैचेस पड़ जाते हैं, झाइयाँ जैसी हो जाती हैं, काले यहाँ पे घेरे हो जाते हैं और कील मुहासों के बाद जो दाग रह जाते हैं, ये सारी सारी समस्याओं को ये दूर कर देगा, दूर कर देगा ये फेस पैक। तो अभी जो है वो मैं अपना फेस धो के आई हूँ। अब इसमें अप्लाई करूँगी मैं ये एलोवेरा जेल। तो फेस धोने के बाद आपको एलोवेरा जेल लगाना है, अगर नहीं है तो आप कोई भी सनस्क्रीन लगा सकते हैं, कोई भी मॉइस्चराइजर क्रीम आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों फिर मैं ऐसी ही वीडियो के साथ मिलूंगी और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर बनता है। आपका एक लाइक, एक लाइक मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा मायने रखता है। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना। और फिर मिलूंगी मैं ऐसी ही एक और बहुत अच्छी वीडियो के साथ, यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए राधे राधे जी।